अगर आप भी rubik cube solve करना चाहते हैं तो आपको rubik cube के बारे में पहले कुछ जानकारी पता होनी चाहिए। जैसे कि rubik cube में हमें कभी भी सॉल्व करने के लिए हम जो भी आ, कोई भी एक कलर पहले सॉल्व करने की कोशिश करते हैं लाइक वाइट कलर या कोई भी हम कलर सॉल्व करने लग जाते हैं पर ऐसा नहीं है। हमें लेयर वाइज ही rubik cube को सॉल्व करना होता है first layer second layer and third layer. तो rubik cube के लिए जो कुछ फॉर्मूलाज लगते हैं उसके लिए मैं आपको शॉर्टकट्स बताना चाहूँगी। इसको हम राइट साइड को हम आर से डिनोट करते हैं। अगर इसको हम क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसको आर बोलते हैं और अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसको आर इनवर्स बोला जाता है। तो इसी तरह से लेफ्ट को अगर हम क्लॉकवाइज सॉरी क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो एल बोलेंगे और अगर एंटी क्लॉक घुमाएँगे तो आर एल इनवर्स बोलेंगे। Right left R and L जो ऊपर की लेयर है हमारी, इसको हम यू बोलते हैं अपर लेयर तो अगर हम इसको क्लॉक की डायरेक्शन में घुमाएँगे तो यू और अगर एंटी क्लॉक तो यू इनवर्स सामने की जो हमारे हाथ, जब जिसको हम ऐसे पकड़ेंगे और जो हमारे फ्रंट की लेयर है उसको हम एफ से डिनोट करते हैं फ्रंट। तो अगर हम सीधा घुमाएँगे तो एफ और अगर उल्टा घुमाएँगे तो एफ इनवर्स। इसी तरह से जो नीचे की लेयर है उसको हम डाउन बोलते हैं डी, इसको डी से डिनोट करेंगे। अगर हम इसको एंटी क्लॉक घुमाएँगे तो डी इनवर्स और अगर क्लॉकवाइज घुमाएँगे तो इसको डी से डिनोट किया जाएगा। ऐसे ही बैक का भी होता है, बट जो फॉर्मूलाज मैं यूज़ करती हूँ उसमें मैं बैक के लिए यूज़ नहीं करती हूँ कोई फॉर्मूला। वैसे बैक साइड को हम बी से डिनोट करते हैं। तो हमारा जो मेन है right R left L upper U front F. तो इन फॉर्मूलाज को अगर हम याद रखते हैं तो हमारे लिए सॉल्व करना इजी हो जाता है। उसके अलावा हमें एक बात और जाननी पड़ती है कि जो ये वाले पीसेस होते हैं इनको एज पीस बोला जाता है। इनमें दो ही कलर होते हैं। जो दो कलर वाले ब्लॉक्स हैं उनको एज पीस बोलते हैं और जो तीन कलर वाले ब्लॉक्स हैं उनको कॉर्नर पीसेस बोला जाता है। जो कॉर्नर पीसेस हैं वो rubik cube में आठ ही होंगे और जो एज पीसेस हैं वो ट्वेल्व होंगे। तो ये कुछ बेसिक्स हैं जो हमें rubik cube solve करने से पहले पता होनी चाहिए। उसके बाद मैंने तीन अलग अलग वीडियोस बनाई हैं, फर्स्ट लेयर की, सेकंड लेयर की एंड फाइनल थर्ड लेयर की। तो आप उनको देख के इस rubik cube को इजीली सॉल्व कर पाएंगे।